मस्कार दोस्तों आज मैं जिस जिस का रिव्यू करने जा रहा हूं वो ये बिस्किट है जिसका नाम है डार्क फेंटेसी चॉको फिल्स अब ये जो बिस्किट है काफी लोगों को लगता है कि ये काफी महंगे आते हैं ये चीज कोशली है लेकिन उतनी ही फाइदेमंद है ये मैं आपको बताता हूं आप कहोगे ये कैसे फाइदेमंद है तो मैं आपको एक सिंपल सी चीज यहां से दिखाता हूं जो मैंने पहले भी काफी सारी प्रोड़क में दिखाई है वो ये कि आपको ये दिखना है ये नूट्रिशनल इन्फोमेशन दी गई है आपको ये नूट्रिशनल इन्फोमेशन दी गई है ये नूट्रिशन दी ग्राम अफ दिस प्रोड़क वी दिखना है ये प्रोटीन अप्टू 5.7 ग्राम और दूसरी चीज यह पैट और सुगर है एक चीज गौर करने वाली है ये प्रोटीन अगर आप एक केला खाते हो if you eat a banana you will get 4 gram of protein समझ लिए आपने बात अब ये जो बिस्किट है इससे आपको मिलता है 5.7 ग्राम अब दूसरी चीज आप देख लिए जो सबसे important रोटी है वो ये की ingredients क्या यूज किये गए यहां देखे चौको क्रीम यूज हुआ है 38% जिसमें sugar, refined oil, palm oil, cocoa solids, antioxidant अब ये देखिए INS ये देखिए आप देख सकते हैं ये देखिए INS 3 222 ये जो लिखा है और काफी सारे INS लिखे INS 503, INS 3 222 सबसे important यहां पर ये है INS 3 222 ये क्या होता है ये होता है ACIDITY जो आपके शरीर में होती है और BASICITY एसीड और BASE जो है उसका नियमन करता है ये एक ingredient होता है जो एक chemical होता है लेकिन इससे आपके शरीर को कोई खत्रा नहीं है कुछ नहीं हो ये देखे मिल्क solid यहां पर यूज हुए है बटर यूज हुआ है यहां पर लिखा है कि it contains permitted natural colors कुछ ऐसे colors है जो हमारी government ने permit किया है कि आप FMCG प्रोडक्स पर यूज कर सकते हो यह FMCG प्रोडक्स है ठीक है ना तो इसमें वो यूज हुआ है और दूसरा यह देखना है आप 30 रूपीज का यह total biscuit है और आपकी यह पैकेजिंग डेट है वो भी देख लेनी है यह September महिने का है तो इस तरह से यह मेरा review है thank you so much अगर आपको review पसंद आए तो इस video को like कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए